नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के मेन कैंपस के साथ साथ अब अफिलिएटेड कॉलेज में दाखिले की होड़ शुरू हो चुकी है, यानी कि वहाँ का भी प्रोसेस अब शुरू हो चुका है। तो एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन हमारे दिमाग में रहेगा और अब हम डिसीजन मेकिंग में थोड़ी सी दिक्कत का सामना हमको करना पड़ेगा। हम कंफ्यूज्ड होंगे। कंफ्यूज होने के साथ साथ हमारे मन में सवाल चलेगा कि हमारा Admission कैंपस में होगा कि नहीं होगा। अगर कैंपस में नहीं होगा तो हम कॉलेज के लिए कब तक वेट करें और कॉलेज में हम कब Admission लें। बहुत विद्यार्थी कॉलेज चले जाएंगे, बहुत विद्यार्थी आ, एक तरीके से अपने आप को स्थिर नहीं कर पाएंगे और कुछ ऐसा डिसीजन लेंगे जहाँ पे वो बाद में अगर कैंपस में Admission होगा तो बाद में पछताएंगे वो। पहली बात तो ये है कि आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए कि क्योंकि अब कॉलेज की Admission प्रक्रिया शुरू होने के बाद क्या-क्या दिक्कत आपके सामने आने वाली है और उस दिक्कत का क्या सॉल्यूशन है, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। बहुत ध्यान से आप देखिएगा, अंतिम तक देखिएगा। दूसरी बात यह है कि अगर आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र हैं, दाखिला लेना चाहते हैं, तो अब आपके लिए एक एक वीडियो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो से कॉलेज की रेटिंग्स का फ़र्क पड़ेगा, किस कॉलेज में हमको Admission लेना है, तीन साल हमको वहीं पे पढ़ना है, कैंपस के लिए हम कब तक वेट करें, ये सारी चीज़ें आपके सामने खड़ी होने वाली हैं। पहले तो आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय की सारी अपडेट के लिए यहाँ से जुड़ जाइए। दूसरी बात यह है, अफिलिएटेड कॉलेज का Admission प्रोसेस अब स्टार्ट हो चुका है। आज से मैक्सिमम दो तीन कॉलेज अपना कट ऑफ जारी करने के बाद Admission की प्रक्रिया शुरू कर दिए हैं। अब देखिए कैंपस की क्या स्थिति है। अभी कैंपस की 10 से 15 परसेंट ही सीटें भरी हुई हैं। बीए का भी Admission ही नहीं चालू है। बीकॉम का Admission चालू है, लेकिन मुश्किल से डेढ़ सौ से 200 सीटें बीकॉम में भरी हैं, जबकि साढ़े सात सौ सीटों की स्ट्रेंथ है। बीएससी बायो, बीएससी मैथ की भी रफ्तार उतनी तेज़ नहीं है जितनी उसकी रफ्तार होनी चाहिए। तो इस तरीके से प्रोफेशनल कोर्स सिर्फ मेन कैंपस में है। बी एल एल बी का सिर्फ यू आर का कट ऑफ आया है, अभी और कैटेगरी की कट ऑफ नहीं आई है। तो सवाल ये खड़ा होता है कि अब कॉलेज के Admission शुरू होने के बाद क्या हमको कॉलेज में चले जाना चाहिए, ये हमारे लिए सवाल खड़ा होता है। दूसरी बात यह है कि बहुत सारे छात्र डिसीजन मेकिंग में यहाँ दिक्कत करेंगे, वो कंफ्यूज होंगे। जिनका कम नंबर होगा वो पगलाएंगे। पगलाने का मतलब ये है कि उनको समझ नहीं आएगा कि वो करें क्या। अब ध्यान से सुनिए, अभी कॉलेज का Admission सिर्फ शुरू हुआ है और कॉलेज की जो पहली कट ऑफ है, अगर कुछ कॉलेज को छोड़ दे वो खुल्लम खुल्ला छूट दे दिए हैं कि आप आइए सीधे Admission पाइए। तो ये प्रोसेस अभी चलता रहेगा, अभी उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। अभी आपकी बीए की मेन कैंपस की कट ऑफ आई ही नहीं है। मेन कैंपस की कम से कम बारह से तेरह राउंड कट ऑफ आती है। आप समझ लीजिए, जो मैंने सेफ स्कोर आपको बताया है तो वो तो एक क्राइटेरिया है, वो मैंने मैक्सिमम सेफ स्कोर बताया है, उसके नीचे भी आपका स्कोर जा सकता है। तो दूसरी बात यह है कि बीए के लिए जो सेफ स्कोर से ऊपर वाले बच्चे हैं वो अभी कहीं भी अपना Admission ना लें।
एकदम साफ बात है। जो विद्यार्थी बीए कोर्स के लिए सेफ स्कोर का वीडियो हमने बनाया था, आप उसको जाके देख लीजिए। जो न्यू सेफ स्कोर है उसके ऊपर जितने विद्यार्थी हैं उनका कैंपस में Admission होगा, वो अभी भी कॉलेज की तरफ कोई भी रुख ना करें। जो मैंने बता दिया उसका भरोसा आप रखिए। बीकॉम की कट ऑफ चल रही है, उसका भी एनालिसिस हम करेंगे। अभी बीकॉम की जो कट ऑफ आई है सीएमपी डिग्री कॉलेज की, जगत तारन डिग्री कॉलेज की, तो वो तो कट ऑफ आई है, लेकिन अभी उसकी कैटेगरी वाली सारी कट ऑफ अभी और भी आना बाकी है। तो जो और कम नंबर वाले उससे छात्र हैं वो भी अभी कहीं भी न जाएं। दूसरी बात यह है कि कॉलेजेज में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। हमारे पास सीएमपी है, हमारे पास आईएसडीसी है, हमारे पास एडीसी एसपीएम है, हमारे पास ईसीसी है। इसके साथ साथ हमारे पास और भी कॉलेजेज हैं जैसे जगत तारन, एसएस खन्ना, आरटीएमएम, ये सारे कॉलेज हमारे पास अभी पड़े हुए हैं। यहाँ पे Admission शुरू हुआ है। कुछ कोर्सेज तो छोड़ दें जहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। कंपटीशन कहाँ ज़्यादा है? कंपटीशन सबसे ज़्यादा B L L B course में है। तो B L L B course में अगर कंपटीशन ज़्यादा है तो जो भी लड़कियाँ हैं वो एस एस खन्ना में जाके अपना फॉर्म ले लें। C M P I S D C की बी एल एल बी की जो प्रवेश प्रक्रिया है वो ऑनलाइन होगी, तो उसके लिए भी परेशान नहीं होना। अभी सिर्फ यू आर का ही कट ऑफ 547 के आसपास चल रहा है। अभी कैटेगरी की कट ऑफ आना बाकी है, यानी OBC category, EWS category, SC की कैटेगरी की कट ऑफ आना भी बाकी है। इसके बाद सीएमपी की कट ऑफ आएगी बी एल एल बी की, फिर आईएसडीसी की भी आएगी। तो इस वजह से बी एल एल बी वाले तो अपना काम करें क्योंकि वो हर जगह ट्राई करें, लेकिन अभी लड़कियां ही ट्राई कर सकती हैं, एस एस खन्ना में जाके फॉर्म ले सकती हैं। लेकिन अभी जिनका नंबर लड़कियों का ज़्यादा है वो भी कैंपस के लिए वेट करें, वो भी वेट करें अनरिजर्व कैटेगरी को छोड़ करके सीएमपी के लिए और आईएसडीसी के लिए। तो आपको बस यही हम बताना चाह रहे हैं कि बीए में बहुत सारी सीटें हैं, अभी बीए का Admission शुरू ही नहीं है, तो जो सेफ स्कोर मैंने बताया है वो वाले वेट करें। बीएससी वाले भी भी इंतज़ार करें, धीरे धीरे अभी इंतज़ार करिए आप। अभी इतना जल्दबाजी मत करिए कोई डिसीजन लेने में कि हमको कॉलेज जा ही जाना ही जाना है। अभी थोड़ा सा वेट करिए, हम भी पूरा एनालिसिस कर रहे हैं आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, ये हम आपको यहाँ से बता रहे हैं। लेकिन जो विद्यार्थी सेफ स्कोर के ऊपर हैं वो अभी बिल्कुल भी परेशान मत हो। अभी शुरुआत का पहला ही सप्ताह चल रहा है, अभी इत्मीनान से एक दो कट ऑफ आने दीजिए, दो तीन कट ऑफ आ जाने के बाद फिर हम बताएंगे आपको जाना कहाँ है। लेकिन ये है जैसे अभी जगत तारन, देखिए इसके बाद जो वीडियो बनाऊंगा उसमें अलग-अलग कॉलेज के प्रोसेस के विषय में बताऊंगा, आप उसको ध्यान से देख लीजिएगा कि कॉलेज की क्या स्थिति है। आपको रेटिंग के भी विषय में बताऊंगा कि कौन सी कॉलेज की अच्छी रेटिंग है। ये मेरा खुद का ओपिनियन है और मैंने चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद उसकी कॉलेज की रेटिंग में बताऊंगा। तो कैंपस का Admission अभी चल रहा है, तो कैंपस का Admission अभी चलने दीजिए, अभी भटकिए मत आप।
ये प्रोसेस अभी चलेगा, लगभग एक महीने तक अभी Admission का प्रोसेस चलेगा। तो कोई भी ऐसा डिसीजन आप मत ले लीजिए कि जिससे कि बाद में आपको तीन साल वहीं पढ़ना पड़े। तो इस वजह से अभी थोड़ा सा वेट करिए। B L L B course के लिए जो भी लड़कियां जाके एस एस खन्ना का फॉर्म ले लीजिए, उसका चार तारीख लास्ट डेट है, मैं बार बार कह रहा हूँ। बी ए के लिए, बी एस सी के लिए, बी कॉम के लिए अभी थोड़ा सा आप थोड़ा इंतज़ार करिए। लेकिन सबसे ज़्यादा समस्या होती है किसको? अनरिजर्व कैटेगरी को, क्योंकि इनकी कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई रहती है, तो यही छात्र अंतिम में फंसते हैं। आप जान लीजिए कैंपस का कट ऑफ अनरिजर्व कैटेगरी का बीए का जो गिरेगा वो 530 520 के आसपास गिरेगा। तो 500 नंबर के नीचे जो छात्र अनरिजर्व कैटेगरी के वाले हैं वो कॉलेज की तरफ रुख करेंगे। इनके लिए हम आपको बता रहे हैं। अगर आप कॉलेज में, तो वो मैं आपको बताऊंगा कि कब आपको कॉलेज के लिए रुख करना है। अब बी एल एल बी मान लीजिए कि कैंपस का कट ऑफ 520 525 30 के आसपास रहता है रिजर्व कैटेगरी का। उसके बाद फिर सी एम पी में 480 मान लीजिए, I S D C में मान लीजिए, तो जो साढ़े चार सौ के नीचे वाले छात्र हैं 460 के अनरिजर्व कैटेगरी के, उनके लिए कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा। बीएससी में भी ऐसी स्थिति है। तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए सबसे ज़्यादा समस्या होती है, तो वही छात्र अपने लिए ज़्यादा थोड़ा सा चिंतित चिंतित हों, चिंतन मनन करें। लेकिन अभी आपके पास बहुत सारे विकल्प हैं, तो इस वजह से परेशान अभी आप मत होइए। अभी कैंपस की कट ऑफ के बराबर कॉलेज की कट ऑफ चल रही है, जैसा कि सीएमपी का 390 नंबर कट ऑफ आया बीकॉम का। तो अभी कैंपस वाले छात्र भी वेट ही करें, क्योंकि अभी सारी सीटें भरी नहीं हुई हैं। तो हम आपको यहाँ से बताएंगे, एक बार सीटों का एनालिसिस हमारे पास आ जाए तो हम आपको अच्छे से बताएंगे। अभी बीए वाले कहीं भी मत परेशान हो, कैंपस का कट ऑफ आने दीजिए, उसके बाद भी आप, उसके बाद ही आप कोई डिसीजन लीजिए। ये बात हम आपको अच्छे से समझा रहे हैं, ध्यान से इसको आप अच्छे से समझ लीजिए, सोच समझ के निर्णय लीजिए। स्वयं का अपना डिसीजन होना चाहिए, अपने माता पिता से पूछिए, कोई जानकार हो उससे आप डिसीजन लीजिए, किसी के कहने पे कुछ मत करिए। अपना जो स्वयं निर्णय हो अपने भविष्य के लिए आप आपसे बेहतर कोई सोच नहीं सकता। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।